आज भी याद है मुझे वो दूर गूंजता ट्रेन का हॉर्न, जो आज भी मुझे अपनी ओर खींचता है और जिसमें मुझे अपना भविष्य नजर आता है। और सच कहूं तो अब वही मेरा जुनून है, वही मेरी जिद है और वही मेरा सपना।
तो आपकी इसी जिद जुनून और आपके सपने को पूरा करने के लिए हमेशा की तरह एक बार फिर आपके साथ खड़ा है आपका अपना SSC MAKER परिवार, जिसने सपने देखने वाले लाखों बच्चों के सपनों को अपना सपना माना और पूरी जान झोंक कर उन्हें उनकी मंजिल तक पहुंचाया।
तो यदि आप में भी है वही जिद और वही जुनून, तो हम हैं आपके साथ। रेलवे में एएलपी तथा टेक्नीशियन बनने का सपना देख रहे विद्यार्थियों के लिए SSC MAKER लेकर आया है पायलट बैच, जिसे बेहतरीन अनुभवी अध्यापकों की टीम ने मुख्य रूप से रेलवे एएलपी तथा टेक्नीशियन के एग्जाम के लिए तैयार किया है।
तो देरी किस बात की, आज ही ज्वाइन करें हमारा पायलट बैच और अपने सिलेक्शन की जिम्मेदारी हमें सौंप दे।
पायलट बैच ज्वाइन करने के लिए डाउनलोड करें SSC MAKER ऐप और दिए गए नंबर पर कॉल करें।
नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC MAKER की इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। कैसे हैं आप सभी स्टूडेंट? एक बार जल्दी से आप लोग कमेंट करके बताएं तो आप लोगों की तैयारी कैसी चल रही है, पढ़ाई कैसी चल रही है। आप सभी को गुड इवनिंग, ठीक है। हाँ, आप सभी को महाशिवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएं। भोले बाबा आप सभी को इतनी शक्ति दे कि आप सारे बच्चे सेलेक्ट हो जाए, ठीक है। और आप लोगों पे आशीर्वाद बनाए रखें, हम सब पे आशीर्वाद बनाए रखें, ठीक है। हाँ, आशीर्वाद की मुझे भी ज़रूरत है, सिर्फ आप ही लोगों की नहीं। चलिए, आप सभी को गुड इवनिंग। जल्दी से एक बार आप लोग बताइए तो आप लोगों की तैयारी कैसी चल रही है, पढ़ाई कैसी चल रही है, जल्दी से कमेंट करिए। आज से आप लोगों की ये क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं प्रैक्टिस सेट मैथ का पहला, ठीक है। हाँ, देखिएगा रीजनिंग में आपकी प्रैक्टिस सेट स्टार्ट हो गई है, ऐसे ही मैथ्स में प्रैक्टिस सेट स्टार्ट कर रहे हैं। और ये आपके आगामी exam UP police constable, RPF SI constable, ठीक है, उसके बाद एसएससी सीजीएल, सीपीओएसआई, सीएचएसएल और भी आपके तमाम जो रेलवे के एग्जाम है उन सभी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो अच्छे से देखेंगे आप क्लास को, डेली जुड़ेंगे क्लास से, क्योंकि क्लास में हम सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन शामिल कर रहे हैं जो आपके एग्जाम में हमेशा देखने को मिलते हैं, उस टाइप के क्वेश्चन कराने वाले हैं, ठीक है। चलिए, हाँ, महाशिवरात्रि की आप सभी को शुभकामनाएं, ठीक है। चलिए, अब देखिए आज की क्लास को हम आगे कंटिन्यू करेंगे और अच्छे से आप लोग देखेंगे, नोट करेंगे। देखिए, इस क्लास को लाने का एक उद्देश्य मेरा रहा कि बहुत से बच्चे ऐसे हैं सिर्फ न, न कि एक एग्जाम की तैयारी करके बहुत सारे एक साथ एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो हम सोचे क्यों ना आप लोगों को एक साथ ऐसा क्वेश्चन कराएं जो लगभग लगभग सभी परीक्षाओं में देखने को मिलता है, उन प्रश्नों आपके तैयार हो जाए और ऐसे क्वेश्चन आए तो आप आराम से सॉल्व कर ले। तो मैथ्स में हम आप लोगों को शॉर्ट ट्रिक भी बताएंगे, आसान तरीका भी बताएंगे ताकि आप कम समय में प्रश्नों को सॉल्व कर सके, ठीक है। चलिए, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। चलिए तो आज की क्लास को हम आगे कंटिन्यू करेंगे। आप सभी स्टूडेंट देखेंगे पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन देखिएगा, काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट करके बताएंगे। क्या करेंगे? आंसर कमेंट करेंगे। पहला देखिएगा, पहला काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे प्रश्न हमेशा एग्जाम में देखने को मिलते हैं। सेट पैटर्न का क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन बोल रहा है एक माली ने किसी उद्यान में 1936 यानी 1936 पौधे इस प्रकार लगाए कि पौधों की आ, पौधों की पंक्तियां तथा कतार बराबर थे। पंक्तियों की संख्या ज्ञात करें, पंक्तियों की संख्या ज्ञात करें या बोल ले कतार की संख्या ज्ञात करें, तो आप कैसे बताएंगे? ये प्रश्न को पहले थोड़ा सा समझिए। मैथ्स के क्वेश्चन कभी भी आए ना तो आपको समझना बहुत ही जरूरी है। कह रहा है कि एक माली ने किसी उद्यान में 1936 पौधे इस प्रकार लगाए कि पौधों की पंक्तियों तथा कतार बराबर थे। पंक्तियों तथा कतार कहने का मतलब है, देखिए एक दो तीन, अगर देखा जाए तो एक दो तीन, मतलब ऐसे देखा जाए तो आप देखेंगे तीन इसमें क्या हो जा रहा है, तीन, अगर तीन तीन ही ले रहे हैं, तीन पंक्तियां ले ले, सिर्फ आप तीन लीजिएगा, तीन पंक्तियां और तीन कतार, एक दो तीन, एक दो तीन, ऐसे हो रहा है ना। तो टोटल कितना होगा, ये तीन का स्क्वायर हो जाएगा, तीन का स्क्वायर यानी नौ। आप देखिए तीन तीन छह तीन तीन के नौ, आप देखेंगे पंक्ति और कतार क्या है, बराबर है, तीन तीन है, दोनों तरफ से काउंट करें तो ये चीज, यानी सिंपल भाषा में कहे तो ये जितनी पंक्तियां होंगी उतनी कतार होंगी। मतलब अगर तीन पंक्तियां दिख रही है, तीन कतार दिख रहा है, तो कितना होगा टोटल नौ, ऐसे होगा। तो आपको यहां पे 1936 को चेक करना है कि ये किसका स्क्वायर है, बस ये किसका स्क्वायर है 1936, आंसर दे देना है, ठीक है। स्क्वायर निकालने का आसान तरीका आपको पता ही है। अब देखिए छह का स्क्वायर 36, यानी कि आप देखेंगे इकाई अंक पे छह दिख रहा है, चार का छह, चार चौको सोलह, छह इसमें भी आता है, आठ ही टाइम चौसठ, दो दूना के चार, ये दोनों तो होगा नहीं, इन्हीं दोनों में कोई होगा। अगर छियालीस का स्क्वायर करना है तो स्क्वायर निकालने का तरीका आप सभी को पता है, छह का स्क्वायर छत्तीस का क्या होता है, छह हासिल तीन, चार छह के चौबीस, चौबीस दूना के अड़तालीस, अड़तालीस तीन इक्यावन का एक, हासिल कितना हो जाएगा पांच, चार चौको सोलह, पांच इक्कीस, ये इक्कीस सौ सोलह हो जाएगा, इक्कीस सौ सोलह नहीं उन्नीस सौ छत्तीस है, तो ये तो होगा नहीं, तो ये आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए ऑप्शन नंबर बी कैसे होगा, एक बार चौवालीस का स्क्वायर निकालने का तरीका बता रहे हैं। चौवालीस का स्क्वायर कैसे निकालेंगे, चार का स्क्वायर करेंगे, चार चौको सोलह का छह हासिल एक, दोनों को आपस में गुणा करेंगे, चार चौको सोलह दूना के बत्तीस, बत्तीस एक तैंतीस का तीन हासिल तीन, चार चौको सोलह, सोलह तीन उन्नीस, ठीक है, इसका स्क्वायर करके फिर जोड़ेंगे तो ये उन्नीस सौ छत्तीस आ रहा है, और उन्नीस सौ छत्तीस की बात कर रहे हैं तो चौवालीस क्या होंगी, पंक्तियां होंगी और चौवालीस ही कतार होंगी, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग पूछ रहे हैं पंक्तियों की संख्या कितनी होगी, तो आंसर देंगे फोर्टी फोर। बस यही तरीका है और इसमें कुछ करने की जरूरत ही नहीं है, और इसमें कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। बताइए समझ में आया कि नहीं, एक साथ कमेंट करें।
तो ऐसे क्वेश्चन कभी भी आए, पंक्तियों की संख्या कतार की संख्या के बराबर है और नंबर दिया हो तो आप देखेंगे इक्कीस संख्या का स्क्वायर है, आंसर दे देंगे बस, और कुछ नहीं। स्क्वायर क्यों किए वही तो बता रहे थे आपको। मान लेते हैं एग्जाम्पल के तौर पे तीन इसमें पंक्तियां हैं और तीन कतार हैं, तो टोटल पेड़ों की संख्या कितनी होगी? देखिए तीन पंक्तियां देखेंगे और तीन क्या है, कतार देखेंगे, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, बस वही, कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। बताइए समझ में आ गया? ग्यारह का मल्टीपल, अच्छा दिमाग ज्यादा ना लगाइए, बस इतना ही देखिए, आंसर दे दीजिए। कई तरीके हैं सोचने के लिए, ठीक है। चैप्टर वाइज कब से क्लास चलेगी? बहुत जल्द चैप्टर वाइज भी क्लास स्टार्ट करेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर दूसरा। दूसरे के लिए पेन उठाने की जरूरत नहीं है। क्वेश्चन नंबर दूसरा जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बारह बटा पांच का चौदह बटा का पंद्रह और सोलह बटा के सत्रह के महत्तम समापवर्तक एचसीएफ की गणना करें। हम लोगों से पूछा क्या है, एचसीएफ यानी कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर पूछ रहा है, किसका पूछ रहा है? देखिए बारह बटा का पांच क्या है, बारह बटा का पांच है, फिर उसके बाद से क्या है, चौदह बटा का पंद्रह है, फिर उसके बाद से क्या है, सोलह बटा का सत्रह है, क्या है, सोलह बटा का सत्रह है। इसका हम लोगों से पूछा क्या है, महत्तम समापवर्तक यानी कि एचसीएफ पूछ रहा है। तो देखिए जब कभी भी संख्याएं बटा में दी गई हो और आपसे एचसीएफ पूछे तो ऊपर वाले का एचसीएफ और नीचे वाले का एलसीएम, यानी एचसीएफ पूछ रहा है, हम लोगों से पूछ क्या रहा है, जब कभी भी एचसीएफ पूछे, एचसीएफ पूछे तो ऊपर वाले का एचसीएफ और नीचे वाले का एलसीएम निकालते हैं। क्या लेते हैं, ऊपर वाले का एचसीएफ और नीचे वाले का एलसीएम। अगर हम लोगों से एलसीएम पूछता, अगर हम लोगों से एलसीएम पूछता तो हम लोग ऊपर वाले का एलसीएम लेते, जस्ट इसका नीचे वाले का अपोजिट एचसीएफ, ठीक है। यानी बटे वाला कभी भी आए तो ऐसे निकाला जाता है, और ये आप लोग नोट कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए तो यहां पे हम लोग क्या करेंगे, पेन उठाने की तो ऐसी संख्या में जरूरत है नहीं, ऊपर वाले का एचसीएफ, एचसीएफ का मतलब होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, बड़ा से बड़ा वो संख्या जो इन दी गई संख्याओं को विभाजित करे। मतलब 12, 14 और 16 का एचसीएफ क्या होगा, देखिएगा बड़ा से बड़ा संख्या 12 देखेंगे, 12 से क्या सारी संख्याएं कटेंगे? नहीं, 12 से छोटा आ जाइए 11, 10, 8, 8 से नहीं होगा, 6 देखेंगे तो 6 से भी नहीं होगा, 4 देखेंगे तो 4 से तो 12 कट जाएगा पर 14 नहीं कटेगा, 16 कट जाएगा नहीं, 4 से और नीचे आइए 3 नहीं, 2, 2 से सारी संख्याएं कट रही हैं तो 2 एचसीएफ हो जाएगा, ऊपर वाले का एचसीएफ क्या हो जाएगा, 2 हो जाएगा। इसका आंसर होगा एचसीएफ बटा का एलसीएम, यही इस क्वेश्चन का क्या होगा आंसर। तो एचसीएफ क्या हो जाएगा 2, एलसीएम किसका निकालना है 5 15 17 का, तो आप देखेंगे 5 15 17, 17 देखेंगे आप सारे बच्चे, ये क्या है 17 एक प्राइम नंबर है, ये तो किसी से कटेगा नहीं। 5 15 का क्या हो जाएगा, 5 15 का एलसीएम 15 हो जाएगा, 15 गुने 17 कर देंगे बस। एलसीएम आप बेसिक तरीका भी निकाल देंगे, 15 15 225, 15 15 30 और 225 30 255, 255।
दो बटा का दो सौ पचपन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। है क्या किसी में? है। ऑप्शन नंबर सी में। देखिए ऑप्शन नंबर सी में कुछ बच्चों को नहीं समझ में आ रहा होगा कि कैसे एलसीएम निकाल दिए, एचसीएफ निकाल दिए, तो आपको बता दे एलसीएम एचसीएफ निकालना हम आपको दूसरे चैनल एग्जाम फिनिशर पे पढ़ाए हैं, बेसिक से बताए हैं कि एलसीएम कैसे निकाला जाता है, एचसीएफ कैसे निकाला जाता है। एलसीएम एचसीएफ आप लोगों के लिए SSC MAKER ऐप पे जो आपकी मैथ्स की क्लास चली है उसमें भी बताएं एलसीएम निकालने के कई सारे तरीके, एचसीएफ निकालने के कई सारे तरीके, आप बिना पेन उठाए सॉल्व कर सकते हैं, सारे तरीके बताए हैं, यूट्यूब पे भी बताए हैं, सब कुछ बताए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एलसीएम एचसीएफ, एचसीएफ निकालने का तरीका क्या है, आप एलसीएम वाले मेथड से एचसीएफ निकाल सकते हैं। देखिए बारह है, चौदह है, सोलह है, आप करिए ऐसा कोई संख्या लीजिए जो तीनों को विभाजित करे, तो आप बोलेंगे छोटा संख्या दो, दो छह के बारह, दो सत्ते चौदह, दो अट्ठे सोलह। आप फिर से ऐसा कोई संख्या लीजिए जो इन तीनों को विभाजित करे, तो बोलेंगे सर अब ऐसा कोई संख्या नहीं है जो छह सात आठ को विभाजित कर सके। दो से कटेगा, छह आठ कटेगा, पर सात नहीं कटेगा, फिर उसके बाद कोई होगी नहीं। तीन तीन सात है ना, प्राइम नंबर है, तो कहां जाएगा? सात लेंगे तो सात छह आठ नहीं कटेगा, यानी अब यहां पे कोई ऐसा संख्या नहीं मिल रहा है जो इनको विभाजित कर सके, इसलिए एचसीएफ हो जाएगा दो। और एलसीएम निकालने का तरीका बेसिक वाला दो दो, दो से तीन से पांच से सात से सब करते हैं ना, ये तो पता ही है, इतना कर लेंगे। क्लियर है? तो आंसर इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। और सारे बच्चे दे भी रहे आंसर सी, वेरी गुड, बहुत अच्छा। नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन नंबर तीसरा। तीसरा ये जो क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा है, क्वेश्चन नंबर तीसरा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए आपको पेन उठाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। ऐसे प्रश्न को आप एग्जाम में देखेंगे, ऑप्शन देखेंगे, आंसर देंगे। तरीका का नाम है go through option. Go through option. आप ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए आपको पेन उठाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, अगर एक बार आप समझ लेते हैं हमसे तो समझ लेंगे, जीवन में कभी पेन नहीं उठाने पड़ेगी जरूरत पड़ेगी। आप देखोगे क्वेश्चन और आंसर देखोगे, दोगे कितने सेकंड में, दो चार सेकंड में आंसर आ जाता है, ठीक है। देखिए यहां पे बटा में दे रहा है ए इज टू बी बराबर one by three is to one by five, तो थोड़ा सा इसको हम समझा देते हैं, एक्सप्लेन कर देते हैं, फिर ऑप्शन पे बताएंगे, तब आपको और अच्छे से समझ में आएगा। देखिए A is to B, A is to B बराबर दिया है one by three is to one by five. Cross multiply आपको पता है ना, तो ये ए इज टू बी बराबर क्या हो जाएगा, ये पांच इधर जाएगा, तीन इधर आएगा, यानी फाइव इज टू थ्री हो जाएगा। क्या होगा, फाइव इज टू थ्री होगा। क्लियर है? ऐसे ही इधर हम बात कर ले तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो एट इज टू सेवन हो जाएगा। अगर सी इज टू डी की बात करें तो ये twenty is to twenty one is to ten हो जाएगा, होगा कि नहीं? और हम लोगों से A is to B is to C is to D का मान पूछा है। आप देखिए ए इज टू बी दिया है, ए इज टू बी क्या है, A is to B five is to three है, A is to B five is to three है। यहीं पे आपको थोड़ा सा समझना है।
बी इज टू सी क्या है, एट इज टू सेवन है, सी इज टू डी क्या है, twenty one is to ten है। और हम लोगों से A is to B is to C is to D का मान पूछ रहा है, मतलब ए बी सी डी सारे का रेशियो का मान पूछ रहा है। तो कुछ नहीं करना है, गो थ्रू ऑप्शन के अकॉर्डिंग, मतलब पहले हम देखेंगे, आप देखेंगे ये वाला लाइन क्या है, ए को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये बी को, ये सी को और ये डी को, यानी A is to B is to C is to D, यही वाला है ना, ऐसे ही तो होगा। तो आप देखिए कि ए इज टू बी में क्या हमको मिला है, five is to three, A is to B five is to three है, तो क्या ये फाइव इज टू थ्री है? तो आप देखेंगे आठ पच्चीस चालीस, आठ थ्री के चौबीस, ये फाइव इज टू थ्री है, यानी ए इज टू बी तो मिल गया। फिर देखिए B is to C eight is to seven है, तो अब इसे मिटा दीजिएगा, ये ना कि अब थ्री से ट्वेंटी वन काटिएगा, क्या है एट इज टू सेवन है, तो देखेंगे तीन अट्ठे चौबीस, तीन सत्ते इक्कीस, बी इज टू सी क्या है, बी के नीचे एट, सी के नीचे सेवन, तो एट इज टू सेवन भी मिल रहा है। सी इज टू डी क्या है, ये सी इज टू डी देखिएगा ट्वेंटी वन इज टू टेन, तो आप मिटाइएगा, ये सी के नीचे देखिए ट्वेंटी वन है, डी के नीचे टेन है, ट्वेंटी वन इज टू टेन भी है, यानी ऑप्शन नंबर पहला क्या है, पूरे कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है, ऑप्शन नंबर पहला आंसर हो गया। बस इतना ही करना है एग्जाम में, इतना ही करना है, इसको बैलेंस करने की जरूरत नहीं है, इसको प्रॉपर सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट देखना है और आंसर देना है। कौन सा ऑप्शन नंबर सी क्या है, पूरे कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो बताइए है ना ये कमाल का मेथड? बताइए ऐसे प्रश्न को क्या आपको पेन उठाने की जरूरत पड़ेगी सॉल्व करने के लिए? एक बार आप लोग बताएं, फिर हम आगे चलेंगे। जल्दी से एक बार आप लोग बता दीजिए, फिर हम आगे चलेंगे। फटाफट एक बार आप लोग बताइए तो सारे बच्चे एक साथ कमेंट करें, सारे बच्चे एक साथ कमेंट करके बताएं समझ में आया कि नहीं। आ गया है तो आगे चलेंगे, नहीं आया है तो दोबारा समझाएंगे। एक साथ कमेंट करिए, सारे के सारे बच्चे एक साथ कमेंट करें। हाँ सर जी, टेलीग्राम पे पीडीएफ नहीं आ रहा है, तो पीडीएफ आपको ऐप पे मिलता है ना, टेलीग्राम पे नहीं। आप SSC MAKER के ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, वहां पे आपको सारी क्लास की पीडीएफ एक जगह मिल जाएंगी, पीडीएफ वाले सेक्शन में, ठीक है। तो वहां से आप लोग पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए आगे चले, ये तो क्लियर हो गया, सभी को क्लियर हो गया। हाँ ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देखिए। क्वेश्चन नंबर फोर देखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, पूछा गया क्वेश्चन है। कह रहे हैं रमेश ने चालीस हजार रुपए राशि का, राशि का व्यवसाय शुरू किया, मतलब चालीस हजार रुपए के साथ एक व्यवसाय शुरू किया।
छह महीने बाद केविन बीस हजार रुपए निवेश करके शामिल हो गया। यदि वे वर्ष के अंत में दस हजार रुपए का लाभ कमाते हैं तो केविन का हिस्सा कितना है? देखिएगा, प्रश्न को समझने की जरूरत है। आप अगर प्रश्न को समझ जाएंगे ना तो आराम से सॉल्व कर लेंगे। प्रश्न बोला है रमेश है, दो व्यक्ति है, एक रमेश है दूसरा केविन है। रमेश ने चालीस हजार रुपए लगाया, केविन क्या कर रहा है, छह महीने बाद लगा रहा है, कितना, बीस हजार रुपए। और वर्ष के अंत में यानी बारह महीने के बाद कितना का प्रॉफिट हुआ, दस हजार रुपए का लाभ कमा रहा है। तो उसमें से दस हजार में केविन का क्या हिस्सा होगा? देखिए, कभी भी पार्टनरशिप का क्वेश्चन आए, आप लोग देख रहे होंगे कि दोनों की धनराशि निवेश की गई धनराशि दे रहा है, समय बता रहा है। तो देखिए, धनराशि जितना निवेश कर रहे हैं और जितने समय के लिए, दोनों का मल्टीप्लाई हो जाता है और ये दोनों रेशियो में कन्वर्ट होगी। जिस रेशियो में ये धनराशि और समय का रेशियो आएगा निवेश का, उसी रेशियो में प्रॉफिट बटेगा। सिंपल भाषा में अगर बोले हम बच्चों तो आप ऐसे समझिएगा, एक व्यक्ति है रमेश, दूसरा व्यक्ति कौन है, दूसरा व्यक्ति है केविन, ठीक है, केविन है। अब यहां पे आप थोड़ा सा समझेंगे, रमेश ने कितना रुपए लगाया है, चालीस हजार रुपए। रमेश ने कितना रुपए लगाया है, चालीस हजार रुपए। केविन ने कितना रुपए लगाया है, बीस हजार रुपए। अब आप थोड़ा सा समझिएगा, समझेंगे ये। अब देखिए, छह महीने बाद केविन आया है और वर्ष के अंत में प्रॉफिट बढ़ रहा है, किसके अंत में, वर्ष के अंत में बारह महीने पे। यानी केविन ने कितने समय के लिए पैसा लगाया, छह महीने बाद आया है तो केविन ने कितने समय के लिए पैसा लगाया, ये चीज देखिए, वे वर्ष के अंत में प्रॉफिट कर रहे हैं और छह महीने बाद केविन आता है, यानी केविन ने जो पैसा लगाया वो छह महीने के लिए लगाया। तो रमेश ने कितने दिन के लिए लगाया, ये रमेश शुरू से लगाया है और वर्ष के अंत में प्रॉफिट जनरेट हो रहा है, तो आप देखेंगे यानी इन्होंने बारह महीने के लिए लगाया, यही रेशियो में कन्वर्ट होगा। देखिएगा, कुछ नहीं करना है, आप बराबर में ऐसे ही कटा लीजिए या बटे में करके कटा लीजिए, कटाना आसान है, कुछ नहीं करना है। आप देखिए एक जीरो दो तीन चार, चार जीरो इधर है, चार जीरो इधर से इधर, दोनों तरफ उड़ा दीजिए, ठीक है। छह एकम छह, छह दूना के बारह, ये चार दूना के क्या हो जाएगा आठ, और ये हो जाएगा दो। फिर देखिएगा दो एकम दो, दो चौको आठ, ये हो जाएगा फोर इज टू वन, यानी फोर इज टू वन के रेशियो में क्या होगा, प्रॉफिट बटेगा, लाभ जो बटेगा, जो लाभ का बच्चों डिवाइड होगा वो फोर इज टू वन के रेशियो में होगा, ठीक है। बस कुछ नहीं करना है, जितना रुपए लगाए कितने समय के लिए, ये कितना लगाया कितने समय के लिए, ये वर्ष भर लगाया यानी बारह महीने लगाया, ये छह महीने लगाया, बस इतना ही करना है और बराबर में कटा लेना है। और देख रहे हैं एट इज टू टू आया यानी फोर इज टू वन आ गया, तो फोर इज टू वन के रेशियो में प्रॉफिट को बांट देंगे। जब हम फोर इज टू वन के रेशियो में बांटेंगे और हम लोगों से पूछा है तो केविन का हिस्सा कितना है, केविन का हिस्सा अगर टोटल देखा जाए फोर प्लस वन यानी फाइव, आप बोल सकते हैं। अगर सिर्फ हमें केविन का बताना है तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं, किसका है, केविन का हिस्सा बोल रहा है ना, तो केविन का रेशियो क्या है प्रॉफिट का एक, रमेश का क्या है चार, केविन का एक है, टोटल प्रॉफिट चार एक पांच, अनुपात बटा का अनुपातिक योग यानी एक बटा का पांच गुने, किसमें पूछ रहा है प्रॉफिट कितना है टोटल दस हजार है, तो गुने कर देंगे दस हजार।
पांच दूना के दस, दो हजार, यानी केबिन का जो प्रॉफिट होगा वो दो हजार रुपए होगा। अगर रमेश का पूछे तो आठ हजार बोल देंगे। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। Option number A, option number A इस क्वेश्चन का आंसर होगा। बी कहां से कौन दे रहा है? मार खाएगा, मार खाना है बताओ, नहीं खाना है। चलिए ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। ठीक है, बताइए समझ में आया कि नहीं? एक बार आप लोग पहले ही बताइए समझ में आया कि नहीं। समझ में आ गया है तो आगे चलेंगे, नहीं आया तो दोबारा समझा देंगे। आप बोलो एक बार तो, आप सारे बच्चे एक बार बोलो समझ में आया कि नहीं, कैसे बटा है, कैसे हुआ है प्रश्न सॉल्व, ये क्लियर है? क्लियर है तो आगे चलेंगे, नहीं क्लियर है तो दोबारा समझाएंगे, ये भी बोल रहे हैं और उम्मीद करते हैं क्लियर हो गया होगा, क्योंकि अगर हम समझा रहे हैं, मन से समझा रहे हैं तो समझ में तो आएगा ही। बताइए समझ में आ गया है तो फटाफट आज की क्लास को आप लोग लाइक कर दीजिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन करके जुड़ जाइए। डेली क्लास आप लोगों के लिए आठ बजे चल रही है, आठ बजे कॉपी पेन लेके ही बैठा करिए। ठीक है सर, लैपटॉप में क्लास कैसे मिलेगा बताएं। अच्छा देखिए, लैपटॉप में क्लास आपका कैसे चलेगा, आपकी जो आईडी पासवर्ड है ना, किसकी, SSC MAKER ऐप की, तो आप लैपटॉप में गूगल ओपन करिएगा, क्रोम ब्राउजर या जो भी फायरफॉक्स, मोजिला जो भी आप यूज करते हो, तो उस पर आप टाइप करिएगा S S C maker dot com. क्या? S S C maker dot com, और वहाँ पे आप अपनी आईडी से लॉगिन हो जाइएगा, सारी वीडियोज आपकी आईडी वहाँ पे ओपन हो जाएगी एकदम ऐप के इंटरफेस में। ठीक है, वहाँ से आप लैपटॉप पे देख सकते हैं अपनी क्लासेस को। ठीक है, हाँ ऐसे हो जाएगा। क्लियर है? चलिए समझ में आ गया है, समझ में आ गया है, अच्छे से आ गया है। अच्छा, जब अच्छे से आ गया है तो आगे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे आप फाइव। क्वेश्चन नंबर क्या, फाइव, यानी कि पांचवा क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है, क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है, काफी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन है, दूध और पानी के 60 लीटर मिश्रण में दूध एवं पानी की मात्रा का अनुपात थ्री टू टू है। यदि हम दूध और पानी की मात्रा का अनुपात वन is to one करना चाहते हैं तब मिश्रण में कितना और पानी मिलाया जाना चाहिए। देखिएगा, 60 लीटर दूध और पानी का मिश्रण है और उसमें जो मिश्रण का रेशियो है वो थ्री is to to दिया है। मिल्क और वाटर, दूध को एम से, पानी को डब्ल्यू से यानी वाटर से ऐसे प्रदर्शित कर रहे हैं। थ्री इज टू टू है, क्या है, थ्री इज टू टू है। और हम लोगों से कह रहा है हम दूध और पानी की मात्रा का अनुपात वन इज टू वन करना चाहते हैं, तब मिश्रण में कितना और पानी, क्या पानी मिलाने की बात कर रहा है, वाटर मिलाने की बात कर रहा है। रेशियो क्या करना है, वन इज टू वन करना है। यानी देखा जाए तो ये तीन है तो ये क्या होगा रेशियो, यानी मिल्क का जो रेशियो है वो ना बदले। यानी मिल्क क्या है, आप समझने का प्रयास करिएगा, मिल्क में नहीं, मिल्क जो का त्यों रहना है। तो आप देखेंगे थ्री इज टू टू है, वन इज टू वन करना है, है तो हम इधर भी तीन से अगर गुना कर देंगे तो ये तीन होगा, क्योंकि रेशियो में पर्टिकुलर किसी नंबर से गुना करने पे, भाग करने पे रेशियो का मान नहीं बदलता है, ठीक है। तो ये तीन एकम तीन हो जाएगा, ये तीन एकम तीन हो जाएगा, यानी three is to three. Three is to three का मतलब वन इज टू वन ही होता है। देखिएगा तीन से जब गुना करेंगे तो ये थ्री इज टू थ्री होगा, ठीक है, थ्री इज टू थ्री होगा। तो देखेंगे मिल्क थ्री से थ्री ही है, बट वाटर टू से थ्री हो जाएगा। लेकिन अगर हम टोटल मिश्रण देखें तो ये साठ लीटर है और रेशियो देखें तो थ्री इज टू टू, यानी three plus two, three plus two equal to क्या होगा, फाइव। फाइव रेशियो बराबर क्या है, सिक्सटी। तो वन रेशियो बराबर क्या होगा, बारह पच्चीस साठ, बारह, एक रेशियो बराबर बारह। तो आप देख रहे हैं ये दो से तीन हो रहा है, यानी एक रेशियो बढ़ रहा है, यानी एक रेशियो बढ़ रहा है, यानी कि बारह लीटर इसमें मिलाना पड़ेगा। बस आंसर है, और कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। बारह लीटर, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। एक ही तो रेशियो बढ़ रहा है, दो से तीन हो गया, बस ऐसे कर लीजिए, बहुत सारे तरीका है। हाँ आज बहुत से बच्चे व्रत है बता रहे, ठीक है, शिवरात्रि के, ठीक है। महादेव आप लोगों की सारी मन, जितनी भी मनोकामनाएं हैं सारी मनोकामनाएं पूरी करे, ठीक है। भगवान जी से तो हम यही प्रार्थना करते हैं, जितने आप लोग हैं बच्चे, सारे बच्चे सेलेक्ट हो जाए, नौकरी पाए, सफल इंसान बने, जीवन में अच्छा काम करे, ठीक है, ये चीज करिए, ठीक है। क्लियर है, बस कुछ नहीं करना है, आंसर आ गया। आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ। देखिए एक बात और बता दें, आप लोग अगर ऐप को डाउनलोड नहीं किए हैं तो ऐप को जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा, क्योंकि SSC MAKER ऐप पे आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए क्लासेस चल रही है, आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। ऐप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, कॉमेंट बॉक्स में भी है। आप प्ले स्टोर पर जाइए, टाइप करिए SSC MAKER और ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। सारे बच्चे ऐप को डाउनलोड कर लेंगे तो ऐप पे आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए क्लासेज वहां पर मिल जाएंगी, हर एक क्लास के लिए बैच चल रही है, ठीक है। चलिए आप लोगों को बता दें, जो स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं एसएससी सीजीएल सीएचएसएल की, तो उनके लिए SSC MAKER ऐप पे हम लोग चला रहे हैं संकल्प बैच, ठीक है। तो आप लोग संकल्प बैच से जुड़िए, क्लासेज एकदम बेसिक से मिलेंगी, जीरो लेवल से मिलेगी, चैप्टर बाय चैप्टर मिलेगी और आपकी सिलेक्शन भी होगी सुनिश्चित, ठीक है। हाँ, Rrb ALP और टेक्नीशियन के लिए हम लोग चला रहे हैं पायलट बैच। पायलट बैच में सीबीटी वन और सीबीटी टू दोनों पेपर की बेहतरीन तैयारी कराई जा रही है, तो आप पायलट बैच से जुड़ के पढ़िए। बैच की फी मात्र तीन सौ पचास, ठीक है। झारखंड पुलिस के लिए भी हम लोग SSC MAKER ऐप पे एक स्पेशल बैच चला रहे हैं, तो झारखंड पुलिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप स्पेशल बैच से जुड़ के पढ़िए। बैच की फी दो सौ पचास रुपए, ठीक है। आर्मी अग्निवीर के लिए अग्निवीर आर्मी बैच चल रहा है, हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन के लिए चल रहा है। बैच की जो फी रखे हम लोग बहुत ही कम रखे हैं। जितनी भी हम लोगों की ऐप पे क्लासेस होती हैं, सभी के सभी क्लासेस जीरो लेवल से होती हैं, एकदम बेसिक से होती हैं, चैप्टर बाय चैप्टर होती हैं और हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन के लिए होती है, ठीक है। किसी भी बैच से अगर आपको जुड़ने में कोई समस्या आ रही है तो आप SSC MAKER के हेल्प सेंटर नंबर seven zero eight zero one zero eight triple five इस नंबर पे आप कॉल करके बात कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखेंगे question number six. Question number six देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर सिक्स काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखेंगे। ए किसी कार्य का चालीस बटा सॉरी ए किसी कार्य का चालीस परसेंट भाग छह दिनों में तथा बी इसी कार्य का तीस परसेंट भाग तीन दिनों में पूरा कर सकता है। उन्होंने एक साथ कार्य शुरू किया, लेकिन दो दिनों के बाद बी हट गया और ए ने कार्य जारी रखा, तो पूरा कार्य कितने दिनों में समाप्त हुआ, ये बोल रहा है। देखिए ये 40 परसेंट बोल रहा है और इधर बोल रहा है 30 परसेंट तीस दिन में, तो यहीं पे बच्चे कंफ्यूज होते हैं। चालीस परसेंट चालीस परसेंट बोल रहा है, टोटल कार्य हंड्रेड परसेंट, तो हंड्रेड परसेंट कितने दिन में करेगा? चालीस दुना के अस्सी, बीस सौ, छह दुना के बारह, तीन पंद्रह। इधर देखे तो ये तीस परसेंट तीन दिन में, दस परसेंट एक दिन में, दस दिन में सौ, दस दिन में, या आप ऐसे नहीं कर पा रहे तो चालीस परसेंट का मतलब क्या होता है? चालीस बटा का सौ कितने दिन में कर रहा है? छह दिन में, तो पूरा काम कितने में करेगा? छह गुने सौ बटा का चालीस, बीस दुना के चालीस, बीस पच्चीस सौ, ये हो जाएगा कितना देखिएगा यहाँ पे आप देखिए, सॉरी बीस दुना के चालीस, बीस पच्चीस सौ, दो तिहाई छह, तो ये कितना हो जाएगा? पांच तिहाई पंद्रह, छह दुना के बारह, तीन पंद्रह, ठीक तो आ रहा है। यानी ए का जो काम होगा ए कितने दिन में करेगा? पंद्रह दिन में करेगा। फिर बोला है बी का, बी का आप निकाल देते हैं, ये तो आप दो सेकेंड, ये कहां से आ रहा है, ये तो आप दो सेकेंड, ये तो एक आ रहा है, एक आया, ए कितने दिन में हो गया? तीन पच्चे पंद्रह दिन। अगर हमें बी का निकालना हो, बी का निकालना हो तो ये बी तीस परसेंट मतलब तीस बटा का सौ कितने दिन में कर रहा है? तीन दिनों में, तो पूरा काम कितने में करेगा? तीन गुने सौ बटा का तीस, ठीक है। बस ये गुने जाएगा उधर पलट जाएगा, ये भाग वाला गुना में हो जाएगा, ये गुना वाला भाग में, तो ये देखिए तीन दहा में तीस, ठीक है, तीन दहा में तीस और दस दहा में सौ, ये कितना होगा? दस दिन होगा। यानी बी का कितना हो जाएगा? दस दिन, ठीक है। बी पूरा काम दस दिन में, ए पूरा काम कितने दिन में कर रहा है? छह दिनों में। इतना तो पता है ना, इतना पता है तो कुछ करने की जरूरत नहीं। आप ऐसे देखेंगे चालीस गुना का अस्सी, बीस सौ, यानी आधा, ढाई गुना, तो छह गुना के बारह तीन पंद्रह टोटल। यहां पे देखेंगे तीस परसेंट तीन दिन में, तो अगर देखा जाए तो दस परसेंट एक दिन में, ठीक है, तो सौ परसेंट दस दहा में सौ, एक दहा में दस, ऐसे कर लेंगे। बस इतना समझ में आ रहा है तो इसको मिटा रहे हैं, ठीक है। इसको मिटा के हम आगे अब आपको समझा रहे हैं। आगे हम डायरेक्ट लिखेंगे ए अगर देखा जाए तो ए पूरा काम कितने दिन में कर रहा है? ए कर रहा है पंद्रह दिन में, बी कितने दिन में कर रहा है? बी कर रहा है दस दिन में, ठीक है। अब देखिए पंद्रह और दस का एलसीएम क्या होगा? तीस, तो पंद्रह दुना के तीस, दस तिहाई तीस, यानी ए एक दिन में दो यूनिट काम करेगा तो पंद्रह दिन में पूरा काम, बी एक दिन में तीन यूनिट काम करेगा तो दस दिन में पूरा काम, तीस दहा, तीन दहा में तीस। क्लियर है? इतना तो समझ रहे हैं। अगर आप इतना समझ रहे हैं तो आप देखिए कह क्या रहा है प्रश्न में, बोल क्या रहा है, अब ये देखने की जरूरत है। प्रश्न में बोला है उन्होंने एक साथ कार्य शुरू किया लेकिन दो दिनों के बाद बी हट गया। एक साथ काम करेंगे तो two plus three, two plus three equal to five. और कितने दिनों तक किए हैं इन्होंने बताइएगा, इन्होंने कितने दिनों तक किया है ये तो आप देख रहे हैं, पांच यूनिट एक दिन में काम होगा, दो दिनों के बाद भी हटा है। तो देखिए आप दो पांच गुने दो, यानी देखा जाए देखिएगा दस यूनिट, दस यूनिट हो रहा है। यहां पे कुछ गड़बड़ हो रहा है क्या?
दो तीन पाँच एक साथ कार्य किया, फिर दो दो दिनों के बाद बी हट गया, बी हट गया, ठीक है, यानी 10 यूनिट क्या हो गया, काम हो जाएगा काम, 20 यूनिट काम बच गया। कितना बच गया, 20 यूनिट काम बच गया। अब बोल रहा है, अब देखिए ए ने कार्य जारी रखा, पूरा काम कितने दिनों तक हुआ, ए ने कितना लास्ट में काम किया, पहले तो दो दिन हुआ ही है, तो 20 बटा का 20 बटा का ए दो दिन में कर रहे हैं 10, ठीक है, 10, 10 दिन ये हो रहा है और प्लस दो दिन पहले का टोटल दिन देखा जाए तो 12 दिन आंसर हो जाएगा। क्या होगा, 12 दिन आंसर होगा, 10 नहीं 12 दिन। या आप इसको क्या कर सकते हैं, देखिएगा ए ने कार्य जारी रखा तो पूरा कार्य कितने दिनों में समाप्त हुआ, तो आप चाहें तो सिर्फ क्या कर सकते हैं, देखिएगा आप चाहते हैं यहां पे ना इतना ना करके सिर्फ आप देख सकते हैं किसने भागा, कौन काम छोड़ के भागा है, बी हटा है ना, तो बी एक दिन में कितना कर रहे हैं तीन, तो दो दिन में छह यूनिट होगा। ऐसे भी कर सकते हैं, तो तीस में से छह चला जा, चौबीस यूनिट काम किसने किया है, चौबीस यूनिट काम ए ने। ए भागा नहीं है, शुरू से लेके लास्ट तक किया है और एक दिन में ए दो यूनिट काम कर रहा है, तो आप बोलेंगे चौबीस बटा का दो यानी बारह दिनों तक टोटल काम चला है। बस टोटल काम कितने दिन में हुआ, यही तो कह रहा है, पूरा कार्य कितने दिनों में समाप्त हुआ, तो बारह दिन आप आंसर दे लेंगे। बस ऐसे भी आप प्रश्न को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि बी देखेंगे एक दिन में तीन यूनिट कर रहा है तो दो दिन में छह यूनिट, तो आप तीस में से छह घटाएंगे, चौबीस यूनिट कार्य किसने किया, ए ने किया, और ए शुरू से लेके लास्ट तक काम किया है, इसलिए चौबीस यूनिट काम करने में कितना समय लेगा, अगर एक दिन में दो यूनिट कर रहा है तो दो से भाग करिए, बारह दूना के चौबीस, दो से दो बारह से चौबीस, बारह दिन आंसर दे लेंगे। ऐसे बस आंसर दे देना है और इसमें तो कुछ है ही नहीं, डायरेक्ट, हाँ डायरेक्ट ही है और कुछ करना ही नहीं। हाँ चलिए नेक्स्ट देखेंगे question number seven. Question number seven देखिएगा, सेवन जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यह सीजीएल टीयर टू में आया था। पाइप ए, बी और सी किसी टंकी को क्रमशः 30, 40 और 60 घंटों में भर सकते हैं। पाइप ए, बी और सी को एक हाँ, एक ही दिन क्रमशः सुबह सात, आठ और 10 बजे चालू किया जाता है। टंकी किस समय भर जाएगी, टंकी कितने बजे तक भर जाएगी, 10 बजे रात, दस बज के बीस मिनट, नौ बीस, नौ चालीस, कब भरेगी ये बताना है। तो ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है और पूछा जाता है। देखिए A B C, A B C तीस चालीस साठ, तीस चालीस साठ, इन तीनों का एलसीएम निकालेंगे तो टंकी की क्षमता आ जाएगी। साठ तीस से कटेगा, चालीस नहीं, साठ दूना के एक सौ बीस, तीनों से कटेगा तो एक सौ बीस लीटर की टंकी है। तीन चौको बारह, चार तिहाई बारह और ये छह दूना के बारह, ठीक है, यानी चार लीटर प्रति आ, प्रति क्या है, घंटा है ना, हाँ चार लीटर प्रति घंटा तीस घंटा में एक सौ बीस, ये तीन लीटर प्रति घंटा चालीस घंटा में, ऐसे दो लीटर प्रति घंटा साठ घंटा में। क्लियर है, इतना तो समझ में आ गया। अब देखिए अब हो क्या रहा है, देखिएगा ए बी और सी एक ही दिन क्रमशः सुबह सात, आठ और दस बजे चालू किए जाते हैं। ए सात से देखा जाए तो सात से दस, यानी तीन घंटा चला होगा। कौन? ए। ए कितना चला? तीन घंटा, और एक एक घंटे में भर कितना रहा? चार। तो तीन गुने चार, तीन गुने, देखिएगा, तीन गुने चार यानी बारह लीटर भरा। अगर बी की बात करें, बी कितने बजे चला है? आठ, और ये आठ से कहां चला? दस। देखिएगा आठ से दस चला, तो ये आठ से कहां चला? दस, यानी दो घंटे चला, और बी भर कितना रहा है? तीन लीटर, तो ये कितना हो जाएगा? दो गुने तीन यानी छह लीटर। तो और अब सी जो है वो कितने बजे चल रहा है? दस बजे। अब तीनों सात हो जाएंगे दस बजे से, दस बजे से क्या हो जाएंगे? तीनों सात हो जाएंगे। बताइए दस बजे से क्या होंगे? तीनों सात हो जाएंगे, तो छह, बारह और छह मिलके ये अट्ठारह, अठारह लीटर भरे हैं। अगर इसमें से हम अठारह घटा दे, कलर चेंज कर देते हैं, देखिएगा, अगर इसमें से हम क्या कर रहे हैं, अठारह घटा दे तो एक सौ दो। अब एक सौ दो लीटर भरना है कब से? दस बजे से। तो एक सौ दो, एक सौ दो भरना की कब से है? अब देखिएगा दस बजे से चलेंगे तो चार तीन सात दो नौ, देखिएगा तो यहां पे क्या होगा, फोर प्लस थ्री प्लस टू यानी एक सौ दो बटा का नौ। तो अब इसे भाग करेंगे आप, तो एक सौ दो को भाग करेंगे तो ऐसे कर लीजिए वन जीरो टू को ए, किससे? नौ से, तो नौ एकम नौ और एक दो, नौ एकम नौ तीन, यानी ग्यारह सही तीन बटा का नौ। इसकी जगह पे लिखेंगे ग्यारह सही तीन बटा का नौ, ठीक है। तो तीन एकम तीन, तीन तरीके नौ, तो ये आगे लिखेंगे ग्यारह सही एक बटा का तीन घंटा लगेगा। कब से? दस बजे से। एक बटा तीन घंटा का मतलब होता है क्या? एक घंटे में साठ मिनट, तो एक बटा तीन घंटे में गुने साठ कर लीजिए, बीस मिनट, बीस मिनट होगा ना। तो देखिए यानी कहे तो कहे क्या, यहां पे बोलेंगे ग्यारह घंटा बीस मिनट चलेंगे। कब से चलेंगे? दस बजे से। सा यहां पे नहीं जोड़ना है, सात बजे से नहीं। अगर सात बजे से जोड़ेंगे तो तीन घंटा और जोड़ लीजिएगा, तो चौदह तीन ग्यारह तीन चौदह बीस करेंगे। लेकिन आप दस से जोड़िएगा तो यहां पे कह रहे हैं टंकी कितने समय तक भर जाएगी, तो आप लिखिएगा दस प्लस ग्यारह बज के ग्यारह घंटा बीस मिनट, तो ये टोटल कितना हो जाएगा? इक्कीस बीस, इक्कीस बज के बीस मिनट। और इक्कीस बजे का मतलब क्या होता है? ग्यारह, बारह आठ बीस, बारह नौ इक्कीस, यानी नौ बज के बीस मिनट। ये क्वेश्चन का आंसर होगा। दो सेकेंड, नौ बज के क्या हो जाएगा? बीस मिनट। देखिए तो नौ बीस है, हाँ पीएम है, यही आंसर होगा। बस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया क्वेश्चन है, हमेशा एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आते हैं, तो इसे आप याद रखिएगा कैसे प्रश्न को हम सॉल्व किए हैं, ठीक है।
कैसे प्रश्न को सॉल्व किए, एक एक स्टेप बताए हैं, आप लोग नोट जरूर कर लीजिएगा अगर नोट नहीं किए तो। सर सात प्रश्न एक बार समझा, सात प्रश्न में क्या था, सात तो अभी समझा ही रहे हैं तो फिर समझा दे, वही चीज तो है। आप यहाँ पे देखें, ये चीज तो इतना समझ में आया। आप ए को चलाए सात से दस तक तीन घंटा चला, एक घंटे में चार भर रहा है, देखेंगे ये कितना भर रहा है चार, तो इधर चार कर दिया, तीन चौको बारह। बी जो है एक घंटे में तीन भर रहा है तो आठ से दस चला, दो घंटे चला तो दो गुने तीन छह लीटर, तो बारह छह अठारह, दस बजे तक ये अठारह लीटर भर दिए, दस बजे तक अठारह लीटर भर दिए तो अठारह घटा लेंगे तो एक सौ दो लीटर। अब एक सौ दो लीटर दस बजे तक क्या है, तीनों चलेंगे क्योंकि ए बी सी सब दस बजे सब चलने लगे, ठीक है। तो दस बजे से चल रहे हैं तो एक सौ दो बटा का नौ यानी कितना होगा ग्यारह घंटा बीस मिनट, तो दस बजे में ग्यारह घंटा बीस मिनट जोड़ देंगे तो इक्कीस बज के बीस मिनट। इक्कीस बज के बीस मिनट का मतलब क्या होता है, इक्कीस बारह नौ इक्कीस नौ बीस, तो नौ बीस आंसर हो गया। बस यही तो है इस प्रश्न में, और कुछ है ही नहीं। और ऐसे क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में आते हैं। बताइए समझ में आया कि नहीं आया, ये बताइए। समझ में आ गया तो यस कमेंट करिए, नहीं आया तो दोबारा समझाएंगे। नेक्स्ट चले, समझ में आ गया है? अच्छा सभी को। चलिए तो क्वेश्चन नंबर एट देखिए। क्वेश्चन नंबर एट देखेंगे, काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। Question number eight most important question है और इस क्वेश्चन को हम टेस्ट के तौर पे रख रहे हैं। देखिए आप लोग आंसर दे पा रहे हैं कि नहीं, बिना पेन उठाए आंसर दीजिएगा क्योंकि इस प्रश्न में कुछ है नहीं। एक पुलिसकर्मी ने चोर का 80 मीटर की दूरी से देखा, चोर को लिखिएगा। एक पुलिसकर्मी ने चोर को 80 मीटर की दूरी से देखा, चोर की चाल 21 किलोमीटर प्रति घंटा है और पुलिसकर्मी की चाल 20 किलोमीटर प्रति घंटा है। 18 सेकंड के बाद उनके बीच की दूरी क्या होगी? 18 सेकंड के बाद उनके बीच की दूरी क्या होगी? अब देखिए यहां कह रहे हैं 80 मीटर दूर पे देखा, चोर की चाल 21 है, पुलिसकर्मी 20 है। ये पकड़ने वाला क्वेश्चन नहीं है, पकड़ाएगा ही नहीं। चोर बहुत तेज भाग रहा है, ये 21 किलोमीटर प्रति घंटा जा रहा है, 20 किलोमीटर, तो ये पकड़ने वाला नहीं है। दूरी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, कम नहीं होगी। क्यों? क्योंकि चोर की चाल तेज है। देखिएगा ऐसे समझाते हैं, आप लोग भी सॉल्व करिए। देखिए यहां पे लिख देते हैं चोर, ये क्या है, चोर है, ये 21 किलोमीटर पर आवर भाग रहा है। इसी के पीछे कौन है, सिपाही, पुलिस है, तो पुलिस लिख दीजिए, पुलिस है, क्या है, पुलिस है। इसकी चाल क्या है, 20 किलोमीटर पर आवर, कितना, 20 किलोमीटर पर आवर है, ठीक है। अब यहां पे जो आएगा रिलेटिव स्पीड यानी कि सापेक्ष चाल, दोनों एक ही दिशा में जा रहे हैं, इसका ये पीछा कर रहा है, तो सापेक्ष चाल क्या होता है बताइएगा, इन दोनों का अंतर 21 माइनस बीस, इक्कीस माइनस बीस यानी क्या होगा, एक किलोमीटर पर आवर, ये सापेक्ष चाल होगा। क्या होगा, एक किलोमीटर पर आवर। अगर हमें इसे मीटर पर सेकंड में बदलना हो तो एक गुने किलोमीटर को मीटर पर सेकंड में बदलने के लिए क्या किया जाता है, पांच बटा अठारह से गुना किया जाता है, तो पांच बटा अठारह, तो ये हो जाएगा पांच बटा का पांच एकम पांच, पांच बटा का अठारह मीटर पर सेकंड हो जाएगा। सापेक्ष चाल कितना हो गया, पांच बटा अठारह मीटर पर सेकंड। अब देखिए कह रहा है कि अठारह सेकंड बाद उनके बीच की दूरी, दूरी बराबर चाल गुने समय, दूरी बराबर चाल गुने समय। ये आपका जो चाल है वो क्या है? सापेक्ष चाल है। क्या है ये? जो देखिए यहां लिख देते हैं दूरी, सापेक्ष चाल पांच बटा अठारह मीटर पर सेकेंड, पांच बटा अठारह समय सेकेंड में ही है, ठीक है, इसीलिए मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट किए। ये हो जाएगा अठारह, अठारह से अठारह कट जाएगा तो ये होगा पांच मीटर। उनके बीच चली गई जो डिफरेंस होगी वो पांच मीटर और बढ़ जाएगा। क्या होगा? पांच मीटर और बढ़ जाएगा। क्यों बढ़ जाएगा? क्योंकि चोर की चाल तेज है, पुलिस की चाल कम है, इसलिए दूरी बढ़ गई। कितनी? पांच मीटर और बढ़ गई। पहले दूरी कितनी थी? अब पूछा उनके बीच की दूरी क्या होगी, तो पहले दूरी 80 मीटर का गैप था और पांच बढ़ गया, तो यहां पे जो होगा आंसर जो आपका होगा, क्या होगा आंसर बताइए तो बच्चों, 80 प्लस पांच यानी कि पचासी मीटर का अब इनके बीच गैप हो जाएगा, दूरी हो जाएगा। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बताइए ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अस्सी पांच पचासी आंसर दे भी रहे, वेरी गुड, बहुत अच्छे। हाँ सारे बच्चे आंसर दे रहे, एकदम सही, जितने बच्चे आंसर दे रहे ऑप्शन नंबर बी। चोर ज्यादा ही दौड़ सकता है, अच्छा बताइए, इतना तो समझ में आ गया सर, आप बहुत अच्छे हो। अच्छा चलिए आंसर दीजिए पहले, उसके बाद बताइए। क्लियर है, समझ में आ गया? कॉल किसका आ रहा है, कहां पे कॉल किसका आ रहा है बताओ, बताइए, समझ में आया? सारे बच्चों को क्लियर है? एक साथ कमेंट करें, क्लियर है तो आगे चलेंगे। ओके समझ में आ गया। चलिए क्वेश्चन नंबर अब देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन, ये देखिए तो क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर दीजिए, डायरेक्ट आंसर दीजिए, पेन उठाने की जरूरत नहीं है। क्वेश्चन नंबर नाइन काफी इंपॉर्टेंट ये भी है, पूछा गया है। यदि पच्चीस रुपए प्रति की कीमत वाले बारह नारियल खरीदने पर तीन नारियल मुफ्त दिए जाते हैं तो प्रत्येक नारियल पर प्रभावी छूट क्या है? प्रत्येक नारियल पर प्रभावी छूट क्या है बताइएगा, छूट का प्रतिशत पूछ रहा है। इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग दीजिए, फ्री वाला क्वेश्चन है, आप डायरेक्ट भी कर सकते हो। बारह नारियल खरीदने पर तीन नारियल मुफ्त दिया जाता है, प्रत्येक नारियल पर प्रभावी छूट, ओवरऑल छूट निकालिए, जो मिलेगा वही सब पे मिलेगा।
रुपए में कन्वर्ट ना करके ऐसे ही आंसर दे दीजिए इसके लिए तो। हाँ आंसर आ जाएगा, कुछ नहीं करना है। सर जी सभी क्लास का टाइम बता दीजिए। अब हम टाइम बताएंगे, देखिए अट्ठारह बीस क्लासें चल रही है, यूट्यूब पे बीस क्लासें चल रही है, ऐप पे भी आप देखेंगे पंद्रह बीस क्लासें चल रही हैं। तो अगर हम पैंतीस चालीस क्लास की अगर टाइम आपको बता दे तो एक घंटे का समय लग जाएगा उसी में, ठीक है। तो जो भी क्लास चल रही है ना वो शेड्यूल है यूट्यूब पे, ठीक है, वहाँ पे आप देखोगे तो सारे आप जो भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो उस क्लास की टाइम टेबल वहाँ पे मिल जाएगी। शेड्यूल है विद टाइमिंग के साथ, आपको दिख जाएगा कौन कौन सी, तो आप कॉपी में नोट कर लीजिएगा कौन कौन सी आपको क्लास करना है, ठीक है। देखिए तो यहाँ पे आप देखिए ऐसे छूट वाले आते हैं, तीन नारियल मुफ्त दिया जा रहा है बारह खरीदने पे, तो आप लोगों को बताए थे ना छूट वाला, फ्री में कुछ नहीं मिलता, बारह खरीद रहा है तभी तीन छूट मिल रहा है, यानी छूट बटा का टोटल इंटू हंड्रेड, यानी छूट कितना मिल रहा है तीन, और कितने पे मिल रहा है बारह, तो बारह प्लस तीन यानी टोटल कितना होगा पंद्रह। ये देखिएगा टोटल ये क्या हो जाएगा, गुने सौ करेंगे तो प्रतिशत में आएगा, तो टोटल कितना मिल रहा है कि पंद्रह, टोटल वस्तु यानी छूट बटा का टोटल वस्तु, तो तीन बटा का पंद्रह और गुने कर दीजिए सौ, तीन पच्चे पंद्रह, पांच बीस सौ, बीस पच्चीस सौ, जो छूट का परसेंट होगा वो ट्वेंटी परसेंट हो जाएगा। बस ऑप्शन नंबर ए आंसर हो जाएगा, इसमें कुछ करना ही नहीं है। बताएं समझ में आ गया? मैथ्स का फाउंडेशन बैच है, हाँ मैथ्स का फाउंडेशन बैच है SSC MAKER ऐप पे, वहां से मैथ्स पढ़ लीजिए, ठीक है। चले आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर नाइन समझ में आ गया अच्छे से। चलिए तो क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, क्वेश्चन नंबर दस, इसका आंसर आप लोग दे दीजिए बिना पेन उठाए। चलिए जल्दी से बता दीजिए, इस क्वेश्चन को टेस्ट के तौर पे रख रहे हैं, देखिए कितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं। चार क्रमागत विषम संख्याओं का औसत आठ है, यदि इनमें अगली विषम संख्या को भी शामिल कर लिया जाए तो इन पांच संख्याओं का नया औसत क्या होगा? बस एक अगली बढ़ रही है और कुछ करना ही नहीं है। बेसिक से समझिए, डायरेक्ट आंसर दीजिए। सर आप समझाते मस्त हो, अच्छा समझ में आ जाता है ना तो अच्छी बात है। मजनू भाई अच्छा बताइए, एसएससी जीडी के आंसर की कब आएगी? आंसर की बहुत जल्द आएगी। एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या हो सकता है उस पर भी बात कर लेंगे। आंसर की आने दो ना आप लोग, एक्सपेक्टेड कट ऑफ हम लोग चर्चा करेंगे, बात करेंगे, पूरा डिटेल में बात करेंगे, एक एक पॉइंट पे बात करेंगे, ठीक है।
सर जी जब आपके क्लास करते हैं तो मोबाइल फ़ोन हैंग करते हैं, क्या करें? मोबाइल फ़ोन हैंग कर जा रहा है, ये कौन सी बात है? मोबाइल फ़ोन हैंग कर जा रहा है, हो सकता है आपके मोबाइल में कुछ डेटा ज़्यादा हो, भरा हो, बिना मतलब की चीज़ें फालतू की ऐप हो उसे डिलीट मार दीजिए। स्पेस की वजह से हैंग करने लगता है कभी कभी, ज़्यादातर यही होता है। हाँ <laughs> तो ऐसा हो रहा है तो आप स्पेस थोड़ा खाली कर दीजिए। चलिए बताइए, आ रहे आंसर क्या? दस बीस तीस ये को क्या बोल रहे हैं आप लोग? चार क्रमागत विषम संख्याओं का औसत आठ है। विषम संख्याएं सम संख्याएं गैप बराबर हो, एवरेज बीच वाला नंबर होता है, यानी एवरेज बोल रहा है क्या है? आठ है, यानी औसत जो है वो क्या है? आठ है, यानी आठ जो है वो बीच, बीच वाला नंबर है। और विषम संख्याओं की ये बात कर रहा है तो आठ विषम संख्या तो है नहीं, यानी इसके पहले क्या होगा? चार विषम संख्या, इसके बाद चार विषम संख्या। तो आप देखिएगा इसके पहले क्या हो जाएगा? सात, सात के पहले क्या हो जाएगा बताइएगा? सात के पहले हो जाएगा पांच, यानी टोटल कितना है? चार ही है ना, चार है, तो दो इसके पहले और दो इसके बाद ले लीजिएगा, ठीक है। सात के बाद अगला विषम संख्या, आठ के बाद मान लेंगे नौ और ग्यारह, यही तो होगा। यानी टोटल जो लगातार जो विषम संख्याएं हैं, चार क्रमागत विषम संख्याएं हैं, वो है पांच सात नौ ग्यारह, इन्हीं का औसत जो होगा वो क्या होगा? आठ होगा, क्योंकि आठ बीच में आएगा और सम संख्या है। और हम लोगों से पूछा है तो यहां पे कहा है, तो देखिए बोला है यदि इसमें अगली विषम संख्या शामिल कर ली जाए, अगली विषम संख्या शामिल कर लीजिए, कोई बात नहीं, अगली विषम संख्या क्या हो जाएगी? तेरह। जब अगली विषम संख्या शामिल कर लेंगे तो एवरेज क्या हो जाएगा? नौ। क्यों? क्योंकि दो इधर से छोड़ेंगे, दो इधर से छोड़ेंगे, तो एवरेज हो जाएगा नौ। आंसर दे लेंगे बस, ऑप्शन नंबर ए, और इसमें कुछ करना ही नहीं है। एवरेज हमेशा बीच वाला नंबर होता है जब गैप बराबर है, ठीक है, बस आंसर दे लेंगे। पांच सात ग्यारह तेरह, बीच वाला संख्या नौ। बताइए समझ में आया कि नहीं? ये क्वेश्चन समझ में आया कि नहीं? एक साथ कमेंट करिए। अच्छा, आपकी एक प्रॉब्लम, एक बच्चा बोल रहे हैं मेरा जब आपकी क्लास करता हूँ तो नेट खत्म हो जाता है, तो सुबह सुबह काहे कि इतना क्लास देख लेते हो या कुछ वीडियो आप देख रहे होंगे, क्लास कर रहे हैं तो अच्छी बात है, ठीक है। चलिए समझ में आ गया, ये नौ आंसर आ गया ना, कुछ नहीं, बस इसी में अगला संख्या क्या कर लेंगे? तेरह, ठीक है। ये तो विषम संख्या है नहीं, तो देखिएगा दो इधर से, देखिएगा आप दो इधर से छोड़ेंगे, दो इधर से छोड़ेंगे, अब आंसर होने लगेगा नौ, क्योंकि आठ ये इसमें काउंट नहीं होगा। ऐसे ही आंसर था बस, और कुछ करना ही नहीं। समझ में आ गया है सभी को? तो एक बार जल्दी से कमेंट करके आप लोग बताएं, तो आज दस क्वेश्चन कराएं, इसमें से कितने क्वेश्चन आप लोगों ने सही किए और आज की क्लास आप लोगों को कैसी लगी है, जल्दी से कमेंट करिए, एक साथ कमेंट करिए। क्लास अच्छी लगी है सारे बच्चे लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन करके जुड़ जाएंगे।
तीन से तो नौ कट जाएगा, विषम संख्या कहाँ है? अच्छा तीन से नौ कट जाएगा, विषम संख्या कहाँ है? सम विषम संख्या आप पहले एक बार पढ़ो। दो से कटना चाहिए ना, दो से नहीं कट रहा है ना, इसलिए। प्राइम नंबर की बात कर रहे हो, क्या बात कर रहे हो आप? सम विषम संख्या नहीं पता है। जाके एक बार एग्जाम फिनिशर यूट्यूब पे सर्च करो एग्जाम फिनिशर, वहां पे बेसिक क्लास पाँच चली है आप ही जैसे स्टूडेंट के लिए जिनको सम विषम संख्या नहीं पता है, ठीक है, अभाज्य संख्या नहीं पता है, जोड़ घटाना गुणा भाग एलसीएम एचसीएफ निकालना, ठीक है, भिन्न के जोड़ घटाना गुणा भाग, दशमलव के जोड़ घटाना गुणा भाग, बटे वाला, ये सब अगर नहीं आ रहा है आप लोगों को तो वहां सीख लीजिए, वो भी पढ़ाए हैं, ठीक है, हाँ तो वहां से पढ़ लोगे तो दिक्कत में नहीं रहोगे, ठीक है। ये चीज क्लियर हो गया है तो जल्दी से बताइए क्लास कैसी लगी है, कितने क्वेश्चन सही किए हैं, जल्दी से बताइए। क्लास अच्छी लगी आज की क्लास को आप लोग लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन करके जुड़ जाइए, डेली क्लास को ज्वाइन करिए। घर में छोटे भाई बहन दोस्त जो भी है उन्हें भी बताइए SSC MAKER से जुड़े, पढ़े, सिलेक्शन ले। इस क्लास के बाद आपकी क्लास होती है हिंदी की नौ बजे, उससे भी जुड़िए। फिर उसके बाद से आपकी एक क्लास स्टार्ट होती है दस बजे रीजनिंग की, उससे भी जुड़िए। हर क्लास से जुड़िए, पढ़िए, ठीक है। हाँ, और आप लोगों को बता दें ऐप पे एसएससी सीजीएल और सीएचएसएल एग्जाम को ध्यान में रखते हुए संकल्प बैच चलाया जा रहा है। संकल्प बैच से जुड़ के पढ़िए, फी बहुत ही कम है, ठीक है। क्लासेस सारी बेसिक से चल रही है। झारखंड पुलिस के लिए भी SSC MAKER ऐप पे स्पेशल बैच चल रहा है। RRB ALP और टेक्नीशियन के लिए भी पायलट बैच चल रहा है, ठीक है। हाँ, आर्मी अग्निवीर के लिए अग्निवीर देखिएगा आर्मी बैच चल रहा है SSC MAKER ऐप पे। सारी हर एक एग्जाम के लिए क्लासेस चल रही है। किसी भी बैच से जुड़ने में कोई समस्या है seven zero eight zero one zero eight triple five ये SSC MAKER कस्टमर केयर का नंबर है, इस पर आप कॉल करके बात कर सकते हो, ठीक है। चलिए, तो आज की क्लास को हम यहीं तक रखेंगे, बाकी हम आपसे मिलेंगे कल। कल आठ बजे आपकी जो क्लास होगी वो क्या होगी, रीजनिंग की क्लास होगी, जबरदस्त क्लास होगी, तो आठ बजे आप जुड़ना ना भूलेंगे, ठीक है। मन लगा के पढ़िए, अच्छे से पढ़िए, डेली क्लासेस को ज्वाइन करिए, कोशिश करिए ज़्यादा से ज़्यादा समय आपका पढ़ाई में लगे, क्योंकि पढ़ाई एकमात्र ऐसा विकल्प है जिससे आप एग्जाम को पास करेंगे, सिलेक्शन लेंगे और आपकी लाइफ शानदार होगी, इसलिए पढ़ते रहिए, ठीक है। चलिए, तो आज की क्लास को यहीं तक रखेंगे। आप सारे बच्चे आज की क्लास को लाइक और शेयर जरूर करिए, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके जुड़िए और डेली पढ़िए, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।
आज भी याद है मुझे वो दूर गूंजता ट्रेन का हॉर्न, जो आज भी मुझे अपनी ओर खींचता है और जिसमें मुझे अपना भविष्य नजर आता है। और सच कहूं तो अब वही मेरा जुनून है, वही मेरी जिद है और वही मेरा सपना।
तो आपकी इसी जिद जुनून और आपके सपने को पूरा करने के लिए हमेशा की तरह एक बार फिर आपके साथ खड़ा है आपका अपना SSC MAKER परिवार, जिसने सपने देखने वाले लाखों बच्चों के सपनों को अपना सपना माना और पूरी जान झोंक कर उन्हें उनकी मंजिल तक पहुंचाया।
तो यदि आप में भी है वही जिद और वही जुनून, तो हम हैं आपके साथ। रेलवे में एएलपी तथा टेक्नीशियन बनने का सपना देख रहे विद्यार्थियों के लिए SSC MAKER लेकर आया है पायलट बैच, जिसे बेहतरीन अनुभवी अध्यापकों की टीम ने मुख्य रूप से रेलवे एएलपी तथा टेक्नीशियन के एग्जाम के लिए तैयार किया है।
तो देरी किस बात की, आज ही ज्वाइन करें हमारा पायलट बैच और अपने सिलेक्शन की जिम्मेदारी हमें सौंप दे।
पायलट बैच ज्वाइन करने के लिए डाउनलोड करें SSC MAKER ऐप और दिए गए नंबर पर कॉल करें।